बिस्मिल्लाहिर्रमान रहेल, अस्लाम अलेकुम आप लोग का बहुत बहुत स्कुशाम देख, वीडियो लर्गन क्लास में, जिसमें आप अगर आप यह पहली वीडियो देख रहे हैं, तो ब्रहाय निर्वानी इस सीरीज को पार्ट वन से देखना की दिएगे, मजीद समझने के लिए मेरी जितने भी टुटोरियल्स हैं, वो सब आप पासटेंगे यूट्यूट के इस चनल पर, youtube.com user slash videoeatsb जाए youtube में जाके आप videoeatsb लिखेंगे, तो भी मेरा चनल आ जाएगे इसमें हमारा course है html5 और यह है beginners के लिए, मैं हूँ आपका presenter बावगर जी और जो आज का lecture है वो है html elements, इसमें कुछ जदा practical करने की है नहीं, मैं सिर्फ आपको यह बताऊंगा इसमें, कि elements क्या है और वो क्यासे use होगा है, html elements जो है वो starting tag और ending tag के बीच में जो भी content होगा, जो भी लिखा होगा जो element कहना पर है जैसे के नसाल के तोरके tag name यहां पर कोई भी हो सकता है, heading name या paragraph या time या table या image तो जो इसके अंदर में लिखना है, इन दो tag के बीच में लिखना है वो है आपका element जो html element है वो कुछ भी हो सकता है, starting tag के शुरू से लेके ending tag के end तक, जो भी आपने लिखा हो वो आपका element हो कहा है आपको कुछ example के लिए, starting tag हो, tag जो है वो है h1 heading के लिए, इसका element पॉंट है जो हमने लिखना का my first heading है और उसका ending tag है, यह, starting tag, element, ending tag, इसी तरह paragraph का starting tag, जो भी आपने paragraph में लिखना, वो और उसका ending tag, जो है element ऐसे elements यह, जो ऐसे tags होते हैं, जो कि जिनमें कुछ भी नहीं लिखा जाता है, उनको empty elements काते हैं, यह, जैसे के यह, broke, यह अगली line में, tags को अगली line में भेजने के लिए ही इस्तेमाल होता है, जैसे कि आप एक paragraph लिख रहें, फिर आपने दूसरा paragraph चुरू करना है कि paragraph जहां end हो रहा है, वहां तो आप यह लिखने है, broke, middle bracket star, dr, और angle blocket close, यह, जो tag है, यह है, आपका break, अगली line के जाने के लिखा है, जो यह जो break है, element, break element है, यह कराता है line breaking, nested element, nested html element जो है, वो एक element के बाद में, recent element, उस जो फूरा system है, उसको हम जाते है, nested element, जैसे कि आपको हमने एक example बिनाएक है, अपना टैला index page बिनायाता है, तो यह जो है, एक को इसके बाद दो body में, body और body closing के बीच में, उनको हम nested, element के बाद में, यह जो example हमने यहाँ पर दी है, इसकी explanation की जिसके बाद हो है, stml जो है, वो define कोता है, बताता है, कि सारा document इसके अंदर भी नहीं है, उसका starting जो tag है, जो htmr or rounding tag a htm e slash के और, the element content जो है, element content जो है, element content जिखनल में, वो भी एक element ही होता है, जयाता कि body, जयाता कि h1 के अंदर भी लिप्टा जो एक लिप्टा जो एक तो बीकिन जो भी लिखाँ करें और बड़ी जो बताता है कि इस बॉड़ी के दर्मियान में, जो दी गटिमेंट की बॉड़ी है वो क्या है? वो पुर्पेज दिखना है वो क्या है? इसका starting tag body है और ending tag class के तर body है उसमें वस्तियमें पाइज जो हैं जो body element है body element उसमें फर फर्दर जो हैं जो वस्तियमें elements अपने हैं जैसे पर body element जासे हम आगे चलते जाएंगे यह सारी चीज़ें हम देखते जाएंगे जो h1 element जो है जो heading के बालता है उसका start ले जो h1 से वकार 마음에 होना जो element content may still our second जो element is content नो सारी जो element का content को be गरागराथ में भी same है verse paragraph जो अवस्तियमें पोंने इसमें आप जब्भी program है तर तो गर्रम लिखने हुए चाहे वो stml हो चाहे वो cfs हो चाहे वो php programming हो या फिर jquery हो या dhub script हो या कोई भी programming है कोई भी language है आप हमेशा एक चील लियाद रखेगा कि do not forget the end class कभी भी अपना ending class है वो आपने फिली है इससे आपका जो document है इसकी पूरी appearance जो हो पूरी जो इसकी निमाशा वो सही परीकरशन ही आईगी जैसे आप देखने काँए यह जो example है यह सारे browsers में काम करती है वोड़ में इसकी आपने देख चीज नहीं कीज़ी तो इसकी इंबनी काथ नहीं है लेकिन यह फिर भी सही परम करेबागा कुछ आलिमांस असे हैं जिनका अगर अप्ति ओगें काद नहीं ही देख तो इसकी आपने तो इसकी निकाए नहीं है कुछ गोनिक्ञा पारग्रादा एन्टीन वारग्रादा को lesson फिर валता फिर हुआ है और बोजल में कीमें तो आजय को नॉह में का आप चीट बेन पहीं बेन, cał凰म है जो इन पीजने स्टली अप्स के वह से ब्स्न इसन पोके सहे प्रचा सी को कह रिए अप्स है वे अग्री्न को डे अब चाहिए और इसके आजासर में चाहते नहीं नहीं दो कि आजा सोंधे इसके आजासर मील चाहते से स्थमेफ नहीं तो है वो एंग जो यह प्ती ईलॉमन्ट संघने को बड़ गरता दिखनागे विद्धाब प्लॉप में जो आजा है वो फ्केंट पामेफ। जो HTML tag ने वह प्रेस नहीं होते। इस बड़ा लिखने या पीछ उता लेकिंग लेकिन लेकिन आप नहीं करने हैं। लेकिन आप नहीं अचल यह कोशिश की जोगे। प्रेस की तो हैं उनको ठीटा ही रखना है। तो आपको हमेशा तो आप तक की लिए इस तो हमारे तमाम की तोविया कि हम यही रिकिमेंट करते हैं कि अब चुब में लोवर केस्टर की यूज़ करें अब तक के लिए इस इतना ही हिपनो लेंगे अगली इसी सीरीज के अगले स्टोरियल में अब तक के लिए इड़ा किस अब बाताश्गश्या आए अबाता तक के लिए पुब उबता तक के लिएड़ाख़ नेसा यूज़ स्टोरियल में अब तक को तक का यूज़ysis चूज़